मान लो के आप कहीं से जा रहे हों और सब भी आप किसी जीव को देखते हैं जिसे के आपकी सहायता की जरूरत है तो क्या आप उसे अंदेखा करके चलते बनेंगे अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे ही अनमोल पल दिखाएंगे जिसमें जानवरों को हम इनसानों की मदद की जरूरत थी और लोगों ने उनकी मदद भी की ये गायन जाने में इस दलदल में घुज गई थी जिसे के इस ट्रैक्टर में बांधा गया और धीरे धीरे खीचा गया और अगर ये गए मानसिक रूप से ही हार मान लेती तो शायद आज बाहर ना निकल पाती बेचारा ये कुत्ता गल्ती से इस तार में फस गया था जो कि जितना ज्यादा जोर लगा रहा था उतना ही अधिक उलज रहा था पर थोड़ी ही देर बाद जब वहां लोगों ने उसकी ऐसी देनी अहलत देखी तो उन्होंने तार को काट कर उसे अजाद कर दिया क्या आपने कभी किसी अजगर को पानी पीते देखा क्योंकि इस यूवग ने तो अपनी पाटी शाटी वाले गिलास में इसे पानी दे दिया जिसे के ये देखते ही देखते पी गया जरा इस कच्छोय को देखो जो अपने उपर एक अलगी दुनिया बसाए गूम रहा है जो कि इसकी शिकार बनने की संभावना ये तो कम कर देता है पर ऐसे में इसे बिमारियां होने का खत्रा बढ़ जाता है तो इन जनाब ने इसे साफ करने की ठान ली और जब इसके उपर से सब कुछ हटा दिया गया तो ये कच्छुआ कुछ ऐसा दिख रहा था यहाँ ये बाज अपनी चोंच का अगला हिस्सा अगवा कर बैठ गया था जिसके बिना तो ये कुछ खा भी नहीं पा रहा था पर तभी कुछ विशेशग्यों ने 3D प्रिंटर की सहाईता से इसकी चोंच का इंतजाम कर दिया कुछ लोगों ने इन उठों के जुंड को रेगिस्तान के बीच ओ बीच रोग दिया और इन प्यासे उठों को पानी भी दिया क्योंकि पानी का अगला स्त्रोत 160 किलोमीटर से भी अधिक दूरी पर था और कोई इतना निर्दई कैसे हो सकता है जो इन गधों को माइनस 40 डिगरी में बाहर छोड़कर चला गया था पर भलाव इन दो यूवकों का जिनोंने इने इने खाना दिया और बर्फ में इने बचाने और गरम रखने के लिए तरपाल से काम चला हूँ एक छट भी बनाई ये लोमडी भोजन की तलाश के समय इस चक्के में फस गई थी और अब इसका इसमें से बाहर निकलना लगभग ना मुम्किन था जिसे निकालने के लिए इन लोगों ने बहुत ही ज़ादा मेहनत की और अंत में ये लोमडी बाहर निकली गई ये हाथी नहर के इस बांध में फस गया था जो कि समझ ही नहीं पा रहा था कि इसे निकलने के लिए पीछे के और जाना पड़ेगा और क्योंकि ये सब भारत में हो रहा था तो लोग उसे जैसे तैसे दूसरी और ले ही आए और बाद में वो लोग अपनी इस जुगाडू पोड़ी से उसे नहर से बाहर निकालने में भी सफल हो गए ना जाने ये कुता कैसे इस बरफीली जील में गर गया जो कि अगर ऐसे ही रहता तो थोड़ी दिर में जम जाता या फिर इसे लखवा मार जाता पर इन लोगों ने भी ठान लिया था कि इसे बचा कर ही दम लेंगे जो कि अपनी खसता हाल अतनाव को धीरे धीरे उसके पास ले जाते हैं और किसी तरह से उसे निकालने में काम्या भी हो जाते हैं वैसे आज की वीडियों में बस इतना ही आपको कौन सा पल सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट में जुरूर बताएं धन्यवाद